अस्सलामुअलैकुम। आज हम बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी बनाने जा रहे हैं जो जाड़ों के सौगात है। गोंद मखाने की रेसिपी, गोंद मेवा या Gond Ka Halwa बहुत ही मज़े का होता है और विंटर्स में ये फ़ायदा भी करता है, हेल्दी होता है। तो चलिए शुरू करते हैं, कैसे बनाते हैं हम गोंद की मेवा। यहाँ पर हमने हाफ़ के जी रवा लिया है, सेमोलिना या रसूजी कहते हैं, और ये हमने शक्कर ली है 600 ग्राम, काजू और बादाम ढाई ढाई सौ ग्राम लिए हैं, 250 ग्राम, और ये पिस्ता है, ये हमने 100 ग्राम से थोड़ा ज़्यादा लिया है, 150 लिया है ये। और ये मगज़ हैं 100 ग्राम, पाँचों मगज़ या एक मगज़ जो भी आपको मिल जाए वो डाल दें। ये खसखस है 2 टेबल स्पून, और ये दखनी काली मिर्च 1 टीस्पून है, अगर आप चाहें तो इसको डाल सकते हैं पीस करके। और ये कुछ इलायची हरी ली है हमने, लौंग ली है और दालचीनी के 2 टुकड़े लिए हैं। और ये थोड़ा सा ज़ाफ़रान डाल देंगे हम, ऑप्शनल है ये। और ये 10-15 हरी इलायची हैं, इसको कूट के इसका पाउडर बना लेंगे। और ये 200 ग्राम गोंद है, आप 250 ग्राम भी ले सकते हैं, यानी 250 ग्राम भी ले सकते हैं इसको। छोटा छोटा सा इसको काट लिया है बारीक सा। और ये 250 ग्राम जो नारियल का गोला है इसको घिस लिया है हमने। ये ताल मखाने हैं 150 ग्राम, बढ़ा भी सकते हैं आप इसकी क्वांटिटी, तो ये 150 ग्राम ले लिए हमने। और ये छुआरा है, इसको हमने बारीक काट लिया, ये भी 250 ग्राम है, 250 ग्राम। और ये घी जितना यूज़ होगा वो कर लेंगे, 250 ग्राम तो you, use हो जाएगा। तो एक पैन में हम घी डाल लेंगे थोड़ा, एक टेबल दो टेबल स्पून के बराबर। और इसमें ये काजू, बादाम और पिस्ता, इन तीनों चीज़ों को हम फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लें, बहुत ज़्यादा भरे हुए घी में फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, इतना घी ठीक है। और ये थोड़े से क्रिस्पी हो जाएंगे तो इनको निकाल लेंगे, और ये बाद में जब ठंडे होते हैं तब क्रिस्पी हो जाएंगे। ये नारियल का गोला जो हमने घिस के रखा था इसको भी इसी थोड़े से घी में हम भून लेंगे इसको, क्योंकि नारियल अपना घी वैसे भी छोड़ता है, तो बस थोड़ा सा इसको रोस्ट कर लेना है। और इसको भी हम निकाल लेंगे।
और ये जो छुआरा काट के रखा है हमने, इसको भी फ्राई कर लिया है घी में। एक एक करके सारी चीज़ों को फ्राई करना है। ये देखिए छुआरा भी हो गया हमारा। और ये किशमिश नहीं दिखाई थी हमने, ये किशमिश भी हमने डेढ़ सौ ग्राम ली है। आप चाहें तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं इसको। थोड़े से घी में इसको फ्राई कर लेंगे। ये फूल जाती है किशमिश, तो इसको भी हमने निकाल लिया सारी मेवा के साथ। और अब हम गोंद को फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा घी डालेंगे और थोड़े थोड़े करके उसमें दाने डालेंगे और धीरे धीरे से ये फूल जाते हैं। मीडियम फ्लेम पर करें, बहुत तेज़ आंच पे जल जाते हैं ये। तो ये देखिए बिल्कुल अंदर तक ही ये पक गए हैं, मतलब फ्राई हो गए हैं, बिल्कुल कच्चे नहीं हैं। तो थोड़ा थोड़ा करके इसी तरीके से सारा गोंद हम फ्राई कर लेंगे। गोंद बहुत अच्छा लगता है, तो आप जितना मर्ज़ी चाहें डालें इसमें, और फ़ायदा भी बहुत करता है जाड़ों में, जोड़ों के दर्द वगैरह में। तो ये देखिए इस तरीके से हमने फुला लिया। दाल मखाने को भी घी के साथ हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा सा घी डालकर हम करते हैं, अगर आप चाहें तो भरे हुए घी में भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये हमारे दाल मखाने भी क्रिस्पी हो गए हैं, तो इनको भी हम निकाल लेंगे। जितना ज़्यादा घी होता है उतना ये दाल मखाने घी को पी लेते हैं, तो इसलिए हम थोड़ा ही थोड़ा यूज़ करते हैं, दो तीन बार करके। और ये मगज़ भी हमने इसमें डाल दिए घी में, तो ये थोड़ा सा भून जाएंगे तो इसी में हम खसखस भी डाल देंगे, तो ये भी हमारी भून जाएगी और इसको भी निकाल लेंगे। तो ये सारी चीज़ों में थोड़ा थोड़ा करके घी जा रहा है, तो ये सब जब मेवा बनेगी तो सब ये निकलेगा उसके अंदर। और ये अब हमने इसमें रवा डाल दिया है। ये हाफ के जी रवा है। रवा कुछ लोगों को नहीं समझ में आता कि रवा क्या चीज़ है, तो ये सूजी जिसको बोलते हैं हिंदी में, या सेमोलिना, इसको बहुत अच्छी तरीके से हमें गोल्डन कलर का हो जाने तक ही भूनना है और जितना घी की ज़रूरत हो उतना घी इसमें यूज़ करें आप। अब ये हमारा रवा भुन गया है, तो ये देखिए सारी मेवा हम इसमें मिक्स कर देंगे पहले से। ठंडक इतनी हो रही है कि बहुत जल्दी से ये घी जमने लगता है। और ये मगज़ और खसखस को भी हम इसी में डाल देंगे, सारी मेवा डाल देंगे, छुआरे भी डाल देंगे, गोंद नहीं डालेंगे इसमें। और ताल मखाने वगैरह ये इतनी मेवा इसमें डाल देंगे जो छोटी छोटी थी, ये इसमें मिक्स हो जाएगी अच्छे से। तो बाद में हमें ज़्यादा मिक्स करने की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि रवा फ़ौरन ही फूल जाता है, तो फिर मेवा अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगी। तो ये इस तरीके से बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगी।
तो अब हमने एक ये बड़ा बर्तन ले लिया है, इसमें घी डाल लिया है सौ ग्राम के करीब, सौ डेढ़ सौ ग्राम डाल लें। और ये जो साबुत हमने रखे थे लौंग इलायची और दालचीनी, तो इसको डाल देंगे हम। दालचीनी और अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, क्योंकि ये मेवा भारी होती है और दालचीनी से जल्दी हज़म हो जाती है। तो यहाँ पर हमने 600 ग्राम शक्कर ली है, आप चाहें तो 700 ग्राम भी डाल सकते हैं इसमें। थोड़ा सा मीठा ज़्यादा होगा, अगर आपको पसंद है तो आप 700 भी डाल लें, 600 में भी सही बनी थी। तो यहाँ पर हमने चार कप इसमें पानी डाला है। तो तीन कप मेज़रमेंट के हिसाब से हमारी शक्कर थी 600 ग्राम, तो चार कप हमने इसमें पानी डाल लिया है। ये थोड़ा सा हमने इसमें ज़ाफ़रान भी डाल दिया। ज़ाफ़रान ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप डाल लें। अब इसको अच्छे से बॉयल होने देंगे हम। तो ये देखिए बढ़िया से बॉयल होने लगा है। तो पाँच छः मिनट इसको इसी तरीके से खूब अच्छे से बॉयल हो जाने देंगे, ताकि शक्कर का कच्चापन निकल जाए और हल्का सा इसमें चटचटापन आ जाए। मतलब तार नहीं बनना चाहिए, लेकिन अच्छे से जब पक जाती है शक्कर तो फिर वो ख़राब नहीं होती है जल्दी। तो अब हम इसमें ये डाल देंगे ताल मखाने और ये हम नारियल, ताकि ये थोड़ा सा जो शीरा है वो पी लें और नारियल वगैरह भी अच्छे से पी लेती है और फूल जाती है। तो बस एक दो मिनट इसको चला लेंगे और बाकी की जो हमने ये रवे में मिला कर रखी थी मेवा, वो भी इसमें डाल देंगे। और मीडियम को फ्ले कर, फ्लेम जो है मीडियम रखें इस टाइम। और बस इसको अच्छे से मिक्स करना है सारी चीज़ों को। बस इसमें टाइम नहीं लगना है अब, ये पाँच मिनट तैयार हो जाएगा। और बाकी तैयारी करने में थोड़ा टाइम लगता है ज़रूर। तो यहाँ पर फ्लेम को हमने अब ऑफ़ कर दिया है। बस इसी भाप में ये हमारा रवा बिल्कुल तैयार हो जाएगा। रवा इन चीज़ों को बाइंड करने के लिए है और टेस्ट भी अच्छा हो जाता है। आप चाहें तो रवा बढ़ा भी सकते हैं। ये हमने इलायची पाउडर डाल दिया इसमें और ये गोंद अभी हम नहीं डालेंगे इसमें, ये बाद में डालेंगे। तो रवा अगर आप बढ़ाना चाहें तो बढ़ा लें, क्योंकि उससे जो है थोड़ा मेवा ज़्यादा बढ़ जाएगी क्वांटिटी में। लेकिन अगर आपको मेवा ही मेवा खानी है तो फिर आप इतना ही डालें। ये बिल्कुल सही थी इतनी। थोड़ा सा घी हमने और डाल दिया इसमें। अब थोड़ा ये ठंडा हो गया है मेवा, तो ये देखिए इस तरीके का है। अब इसमें हम गोंद मिला देंगे।
कुछ लोग पीस के गोंद डालते हैं, अगर आप चाहें तो पीस के भी डाल सकते हैं, और अगर पीस के डालना है तो आप गरम में भी डाल सकते हैं, जैसी आपकी मर्ज़ी हो। हमारे बच्चे थोड़ा सा कुरकुरा जब गोंद मुंह में आता है तो पसंद करते हैं, हमें भी पसंद है तो हम इसी तरीके से डालते हैं। तो ये देखिए कितनी शानदार सी हमारी गोंद मेवा बन के तैयार हो गई है। विंटर सीज़न में ज़रूर इसको बनाएं, सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। तो अगर आज की हमारी रेसिपी आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह एक ऐसी ही मज़ेदार सी अच्छी सी रेसिपी के साथ। अस्सलामुअलैकुम, अल्लाह हाफिज़।